तो स्वागत है सभी आगनबरी सिविका बहनों का पोशन ट्रेकर एप की एक नए वीडियो में तो आज हम जो बताने वाले हैं वो सभी सिविका बहने ध्यान से सुन लिजिएगा जैसे कि पोशन ट्रेकर एप अगर आप लोग काम करते हैं तो आप लोग को पता होना चाहिए कि महिने के आखरी तारिक तक आप लोग को पोशन ट्रेकर एप में कुछ ऐसे काम होते हैं जिसको आप लोगों को 100% कम्पलीट करना होता है जैसे कि अभी 1 जनुवरी 2023 आने वाला है तो आप लोग को इस वीडियो में बताएंगे 2023 से पहले ऐसे महत्वपुन कामों के बारे में जिसको आपको दो दिनों के अंदर complete कर लेना है जैसे कि आज है 30 तारिक और कल 31 तारिक तो इन दो दिनों में आप लोग को जितने भी पोसंट रेकरेप के बचे हुए काम है या छूटे हुए काम है उसको complete कर लेना है तो चलिए आज के इस वीडियो में इसी के बारे में आप लोग को बताएंगे तो वीडियो काफी useful होने वाली है आप सभी के लिए अगर आज की ये वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो का आप लोग लाइक कर दिजेगा चैनल को यदि आप लोग सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिजिएगा देखे सबसे पहली important काम आप लोग को ये करना है जैसे कि अभी आप लोग को notification भी मिला होगा कि 2023 में अब जितने भी लभार्थियों का आपने अधार वेरिफाई किया रहेगा तो उनहीं को आपको राशन मिलेगा बाकी जिनका अधार वेरिफाई नहीं रहेगा उनको राशन यानि की पोसहार वगेरा जो है वो नहीं मिल पाएगा तो सबसे पहला important काम आप लोग को अधार वेरिफाई कर लेना है जितने भी छुटे हुए लभार्थी हैं उन सभी का new registration करना है और उनका अधार वेरिफाई आपको complete कर लेना है ये जो काम है वो आपको 100% कर लेना है ठीक है अब चली अगले step कियो चलते हैं अगला step जो है यहाँ पे आप लोग को क्या करना है यह जो mode वाला option आप लोग देख रहे हैं इस option पे आप लोग को किलिक करना है और आ जाना है कहाँ पे आपको तो यह event वाले option में आप लोग को आ जाना है यहाँ पे लिखा हुआ है घटना है तो इस option में आने के बाद दो ऐसे जो मोडूल है इन दोनों मोडूल में आप लोग को यह जो काम है वो complete कर लेना है जैसे कि first में आपको यहाँ पे CBE काड़ेकरम के उपर लेके चलते हैं जो community based event का काड़ेकरम आप लोग के आगनबारी के कर लेना है जैसे कि सबसे पहले आप लोग को क्या करना है कि जो गुद्भराई और इसकी कर देना है और यहाँ पर आपको हो सम्मिट कर देना है ठीक है जैसे कि मैं यहां पर सम्मिट कर दे रहा हूं यहां पर जैसे ही सम्मिट करेंगे तो आपका जो गुद्भराई वाला इभेंट है वो यहां पर कम्प्लीट हो जाएगा और साथी साथ एक और बात आपको बताते चले कि अगर आप लोग पोसंट्र इसको यहां पे एड कर पाएंगे चाहि उन गुद्भराई दिवस या अनपरासन दिवसので एक दिन में अप लोग एक गती बिधी को एड करें और दूसरे दिन दूसरी गती बिधी को एड कर सकते हैं आप लोग के पास मत्र दो ही दिन का समय बचा है, इस परकार से आप लोग यहाँ पे इसको add कर सकते हैं, अभी यहाँ पे हमने इसको submit किया है, लेकिन यह submit हो रहा है, बाद में आपका यह submit हो जाएगा, आप लोग फिर से यहाँ पे आके देखेंगे, तो आपका जो गुद्भराई वाला event है, वो के आगनबारी केंदर पे टिका करन का date होता है, उस टिका करन की date को आपको यहाँ पे entry करना काफी important है, जैसे कि यहाँ पे आप लोग को पता है क्या करना होता है, यहाँ पे हम वाले पे click करेंगे, और यहाँ पे जिस दिन भी आप लोग केंदर पे टिका करन हुआ है, उस यहां पर चलते हैं अगले स्टेप की और जैसे की अगला स्टेप हमको क्या कंप्लीट करना है तो यहां पर हम लोग आ जाएंगे लभार्थि वाली केटेग्री में तिक है यहां पर जितने भी बच्चे हैं जीरो से लेके 6 वर्ष के उन सभी बच्चों का जो growth monitoring का काम आप लोगों नहीं किया होगा इस महीने इस growth monitoring के काम को भी आपको complete कर लेना है देखिए यहाँ पर हम किसी एक बच्चे के three dot पर click करेंगे और यहाँ पर growth monitoring वाले option में आ जाएंगे आने के बाद यहाँ पर आप लो लोग को 80% growth monitoring करना है 80% से ज्यादा भी आप लोग कर सकते हैं और इसी percentage के अनुसार आप लोग को प्रोसाहां रासी भी दी जाएगी तो कम से कम आपको जितने भी बच्चे हैं उन सभी को मिला के 80% आप लोग का growth monitoring होना चाहिए ठीक है आप लोग 100% भी कर सकते हैं अगला step जो आप लोग को complete करना है वो है आपका THR यानि की take home राशन तो जितने भी लभारतियों को आप लोग THR देते हैं उन सभी को भी आप लोग यहाँ पे जितने भी लभारति हैं उन सभी का THR भी आपको महिने के end तक complete होने चाहिए जैसे कि यहाँ पे three dot पे click करेंगे three dot पे click पेंगे कि green color का tick यहाँ पे हुआ है यानि कि इस लभारति का जो है THR complete हो गया है तो यहाँ पे आपको उस लभारति का THR भी complete कर लेना है अगर आपने THR यहाँ पे नहीं किया है तो ठीक है इस प्रकार से इन बातों को ध्यान में रखते हुए आप लोग को पोशन ट्रेकर पे महिने के आखरी तारिक तक यह सभी महतोपून काम आप लोगों को कर लेना है ठीक है उसके बाद यहाँ पे आते हैं home visit यह home visit का भी काम आप लोगों को महिने के आखरी तारिक तक complete कर लेना है जैसे कि यहाँ पे आप लोगों को date भी दिया रहता है कि कि किस तारिक से किस तारिक तक आपको यहाँ पे home visit कर लेना है तो जिन लभार्थियों का due में आप लोग का home visit दिखा रहा है तो इन सभी का home visit भी आप लोग को complete कर लेना है यहाँ पे आपको miss नहीं करना है देखे यहाँ पे इस सेविका बहन का जो home visit है वो एक भी miss नहीं है इस प्रकार से आप होम विजी टाइम से कर लेना है तो इस प्रकार से आप सभी आगनबारी सेविकाओं को एक जनुवारी 2023 से पहले जितने भी लभार्थियों का काम पेंडिंग है वो सभी काम आप लोगों को कम्प्लीट कर लेना है तो आई होप आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद होगी अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके सभी सेविकाओं के साथ सेर किजिएगा चैनल को यदि आप सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिजिएगा क्योंकि आगे भी आप लोगों को इस प्रकार से नए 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 वी